गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं अजय कुमार वाराणसी उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल Nav shikshan पे स्वागत करता हूं। बच्चों आपको पता है मैं आपको विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करा रहा हूं और ये जो आज का चैप्टर है आपको राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा, साथ ही साथ pm यशस्वी छात्रवृत्ति योजना, श्रेष्ठा छात्रवृत्ति योजना, ये सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और ये मैंने गणित का ये परिमेय संख्या यानी कि रेशनल नंबर का मैं ये आपको एक एक और वीडियो दिखाने जा रहा हूँ जिसमें मैं प्रश्नों को डिस्कस करूँगा कि किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं या आ सकते हैं। अगर आपने पुराने दो इसके वीडियोस नहीं देखे हैं उसे कृपया देख लीजिएगा। और आपके रिक्वेस्ट पे बच्चों मैंने अब हिंदी की भी किताब ले आया हूँ, काफ़ी बच्चों को दिक्कत आ रही थी, लेकिन बच्चों जिस किताब से मैं सवाल दिखा रहा हूँ इंग्लिश में ही है, तो इंग्लिश हिंदी दोनों में बताते रहूँगा, ठीक है। तो आप परेशान मत होइएगा, आपको पूरा समझ में आने वाला है। और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने का, आप लिंक के ज़रिए ज्वाइन कर लीजिए। और बच्चों ये कई बच्चे पूछ रहे हैं किताब के लिए, pm यशस्वी छात्रवृत्ति योजना और श्रेष्ठा योजना की तैयारी पूरे यूट्यूब पर केवल मैं ही करा रहा हूँ बच्चों, कोई भी किताब इसकी उपलब्ध नहीं है, ठीक है। आप निश्चिंत रहिए, सब कुछ देखिए मेरे इस चैनल पे फ्री है, कुछ भी लिया नहीं जाता है, कोई भी जो मैं चीज़ पढ़ा रहा हूँ उस पर फ्री ऑफ कॉस्ट है सभी कुछ, ठीक है। बस आप ज्वाइन कीजिए और अच्छे से पढ़िए। आइए आज के चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। जो हमने पढ़ा है उसके बस रिवीजन कर ले रहे हैं, इसके तुरंत बाद मैं सवालों पर आ रहा हूँ। पहला है परिमेय संख्या योग, योग मतलब जोड़ हो गया, व्यवकलन मतलब घटाना और गुणा की संक्रियाओं के अंतर्गत समृद्ध हैं यानी कि क्लोज्ड हैं। तो काफ़ी सवाल आए हुए हैं, मैंने pm यशस्वी के भी दिखाए हुए हैं। परिमेय संख्याओं के लिए योग और गुणन की संख्याएं, ध्यान दीजिएगा क्रम विनिमय है और सहचर्य है यानी कि एसोसिएटिव और कम्यूटेटिव है। परिमेय संख्याओं के लिए परिमेय संख्या शून्य योज्य तत्समक है यानी कि एडिटिव आइडेंटिटी है, ठीक है। परिमेय संख्याओं के लिए परिमेय संख्या एक जो है वो गुणात्मक तत्समक है यानी कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है, ठीक है। परिमेय संख्या ए बटा बी का योज्य प्रतिलोम माइनस ए बटा बी है और विलोमतः भी सत्य है। और नंबर सिक्स पॉइंट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको समझना जरूरी है, मैंने पिछले वीडियोस में सब समझाए हुए हैं। यदि ए बटा बी गुणे सी बटा डी बराबर वन है तो परिमेय संख्या ए बटा बी का व्युत्क्रम अथवा गुणात्मक प्रतिलोम सी बटा डी है। फिर देखिए परिमेय संख्याओं की व्यतिरिक्तता परिमेय संख्या ए बी और सी के लिए क्या सही होगी। ये देखिए अगर ब्रैकेट बंद है तो ब्रैकेट खोलेगा तो ए दोनों संख्याओं को गुणेगा, ए गुणे बी फिर प्लस का निशान फिर ए गुणे सी, और अगर यही जोड़ की जगह अगर माइनस का चिन्ह है तो बस माइनस आ जाएगा। इसका आपको ध्यान रखना है क्योंकि जब हम सवाल हल करेंगे तो ये हमें पता होना चाहिए। अब देखिए परिमेय संख्या को संख्या रेखा पर निरूपित किया जा सकता है। दी हुई दो परिमेय संख्याओं के मध्य अपरिमित, ध्यान दीजिएगा अपरिमित परिमेय संख्या होती है, ये एसएसबी का पहला सवाल था गणित का। दो परिमेय संख्याओं के मध्य परिमेय संख्या ज्ञात करने में माध्य की अवधारणा सहायक है। अब आइए प्रश्नों को देखें।
ये देखिए बच्चों, मैंने 12 सवाल तक पिछले बार बताया था, जो इंपॉर्टेंट होगा मैं खुद ही डिस्कस करूंगा जो सवाल होंगे। ये देखिए सिंपल कॉन्सेप्ट वाली चीज़ें हैं, सबको पता होगी, जिन्हें पता नहीं है फटाफट देखते हैं, फिर कुछ कठिन सवालों को भी हम लोग करेंगे। थर्टीन सवाल में देखिए माइनस है, फिर माइनस है, फिर एक्स है। आपको पता है माइनस को माइनस से अगर ब्रैकेट खुल रहा है तो चीज़ें गुणा होती हैं बच्चों। माइनस को माइनस से गुणा करेंगे तो क्या होगा, प्लस होगा, प्लस एक्स। तो प्लस एक्स को कैसे हम लिख सकते हैं, एक्स। तो इसका उत्तर क्या होगा, बी। ठीक है, तुरंत हम सेकंडों में करते जाएंगे आसान वाले सवाल। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इसको कैसे हल करना है। संख्या जो दी हुई है पूछ रहा है इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स यानी कि गुणन प्रतिलोम पूछ रहा है। तो इसको कैसे निकालना है, आपको पता है ये कौन सी संख्या है, मिक्स्ड नंबर है यानी कि मिश्र संख्या है। तो इसको बदलने के लिए तरीका आपको पता है, इससे गुणा करते हैं, ऊपर वाली संख्या से जोड़ते हैं। तो सात एक कम सात और ये प्लस ए आ, एक, तो आठ बटे सात, तो माइनस का चिन्ह है तो हमने माइनस लगा लिया। ठीक है, तो सिंपल सा होता है बच्चों कि अगर इसका हमें निकालना है तो हमने मान लिया कि वो संख्या क्या है, x है। ठीक है, तो हमने क्या किया, माइनस आठ बटे सात को x से हमने गुणा कर दिया, x से हमने गुणा कर दिया। याद रखिएगा गुणात्मक प्रतिलोम निकालने के लिए हमेशा जो गुणात्मक प्रतिलोम होगा गुणा करने पे हमेशा एक आना चाहिए। ठीक है, तो ऐसे मैं डायरेक्ट कई बार बताया हूँ कि इसका आप प्लस साइन ले लेंगे और इसको पलट देंगे। ठीक है, सात सात बटे आठ कर देंगे। ठीक है, और माइनस साइन हमेशा फिर परेशान करता है, इसलिए ये तरीका उत्तम है। तो अगर ये माइनस नहीं होता तो ये डायरेक्ट मैं बोलता ये सात बटे आठ करिए, आ गया उत्तर। देखिए इसमें क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई का हम नियम अपनाएंगे। सात ऊपर चला जाएगा और आठ नीचे आएगा। ठीक है, तो x बराबर क्या होगा, सात देखिए ऊपर चला गया, ठीक है, और ये आठ नीचे आया। क्रॉस मल्टीप्लाई का नियम आपको, और माइनस का साइन माइनस रह जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से देखिए बच्चों एक और चीज़ है, अगर आप ऑप्शन में देखेंगे तो माइनस सात बटे आठ देखिए नहीं है, बल्कि सात बटे माइनस आठ है। तो माइनस का चिन्ह कहीं पे भी हम ले जा सकते हैं, याद रखिएगा। तो दोनों ये बराबर हैं। ठीक है, ये कैसे होता है बस इसको ध्यान रखिएगा कि अगर हम समान संख्याओं जैसे माइनस सात बटे आठ है, ठीक है, अगर हम समान संख्याओं से गुणा करते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसे मैं ऊपर एक से गुणा किया और नीचे भी एक से गुणा किया, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वैसे ही माइनस वन माइनस वन से किया, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अब ये क्या हुआ, माइनस माइनस प्लस हो गया और ये देखिए नीचे वाला माइनस हो गया। इसलिए देखिए कोई भी अंतर नहीं है, ये एक दूसरे से बराबर होते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझना ज़रूरी है, कॉन्सेप्ट नहीं समझेंगे तो आपका सवाल गलत हो जाएगा। अब देखिए पंद्रह नंबर वाला सवाल है, पूछ रहा है if x be any rational number then x plus zero is equal to, simple है कि देखिए अगर x एक परिमेय संख्या है तो x प्लस जीरो कितना होगा, x प्लस जीरो कितना होगा। तो आपको पता है कि किसी भी संख्या में जीरो जोड़ने पे क्या उत्तर आता है, वही उत्तर आता है। तो इसका उत्तर क्या है, x ए है। ठीक है, the reciprocal of one, one का व्युत्क्रम क्या होगा। ठीक है, तो वन का व्युत्क्रम खुद एक ही होता है, तो इसका उत्तर क्या है आपका, ए होगा। ठीक है, वैसे ही देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह है। देखिए कंफ्यूज करने वाले जो माइनस के साइन होते हैं वो कंफ्यूज करने के लिए होते हैं। अब ये पूछ रहा है रेसिप्रोकल ऑफ माइनस वन, मतलब कि माइनस एक का व्युत्क्रम क्या होगा, तो खुद माइनस वन होगा। ठीक है, अब देखिए अठारहवां थोड़ा सा और कंफ्यूजन क्रिएट करता है। ठीक है, तो चीज़ों को बस समझ लीजिए, इसके बाद हम लोग कठिन प्रश्नों पे बढ़ने जा रहे हैं। देखिए the reciprocal of zero is, मतलब कि जीरो का व्युत्क्रम क्या होगा, तो जीरो का बच्चों व्युत्क्रम जैसे ये है, ये होगा, तो ये डिफाइंड नहीं है, मतलब इसको हम लोग बता नहीं सकते हैं। ठीक है, इसका उत्तर डी होगा। ठीक है, अब आइए कुछ अलग से प्रश्नों को देखें। ये अब आप कर लेंगे, मेरे ख्याल से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब कुछ कठिन प्रश्नों को देखते हैं। बच्चों ये देखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। Shalini has to cut out circles of diameter इतना। अब ध्यान दीजिएगा, ये एक अल्यूमिनियम की पट्टी है, इस तरह से गोले सालनी को काटने हैं, जिसका जो व्यास है यानी कि डायामीटर है, चाहे आप इधर से लीजिए चाहे आप ऐसे लीजिए, वो एक सही एक बटा चार है। क्लियर है? ठीक है, और जो अल्यूमिनियम की लंबाई और चौड़ाई है, लंबाई इसकी आठ सही तीन बटा चार, चौड़ाई जो है एक सही एक बटा चार, मतलब जितना इसका डायमीटर व्यास है आपका वृत्त का, उतना ही आपका इसका ब्रेथ है, यानी कि चौड़ाई है रेक्टेंगल का, ठीक है, आयत का। How many full circles can Shalini cut, कितने तरह के वृत्त जो है सालनी इस स्ट्रिप से काट पाएगी, पहला सवाल ये है। ठीक है, दूसरा सवाल ये है also calculate the wastage of the aluminium. अब काटेगी देखिए तो ये ये पार्ट भाई नुकसान जाएगा कि नहीं जाएगा, एक और गोला बना तो यहाँ वाला पार्ट नुकसान जाएगा, तो कितना नुकसान जाएगा ये भी हमें बताना है। तो दो सवाल हैं, तो परीक्षा में आपके दो तरह के ऑप्शंस, मतलब ए में दो तरह के ऑप्शंस, बी में दो तरह के ऑप्शंस रहेंगे, इस तरह से रह सकता है। तो इस सवाल को आखिर कैसे हल करेंगे, आइए समझें। बच्चों कुछ चीज़ें मैंने पहले से लिख ली हैं। अब देखिए, अब हमें चित्र से ही सवाल को हल करना है। देखिए आयत की जो चौड़ाई है और जो वृत्त का व्यास है वो सेम है, कितना है, एक सही एक बटा चार, तो इसको हम फ्रैक्शन में बदल लेते हैं, फोर वन जा फोर और पाँच बटे चार, ठीक है, पाँच बटे चार सेंटीमीटर या सेमी। वैसे ही अल्युमिनियम स्ट्रिप की लंबाई कितनी है, आठ सही तीन बटा चार, आठ सही तीन बटा चार, इसको भी हम बदल लेते हैं, एट फोर ज़ा थर्टी टू, फिर ये हो गया thirty five, thirty five by four centimetre. अब देखिए कुल वृत्तों की संख्या है, बस कुछ नहीं करना है हमें, जो इसकी लंबाई दी है और इसका जो व्यास है, वृत्त का व्यास है, उससे हमें भाग दे देंगे तो हमें कुल जो वृत्त बनेंगे वो पता चल जाएंगे। तो देखिए भाग है तो हम क्या कर लेंगे, इसको व्युत्क्रम कर लेंगे, गुणा करेंगे, गुणा का चिन्ह करके इसको पलट देंगे। ठीक है, करना कुछ नहीं है। तो फाइव ये कट गया, फाइव वन जा फाइव, फाइव सेवन जा, तो कुल कितने वृत्त बनेंगे। अब पहले का देखिए उत्तर आ गया कि सालनी कुल कितने वृत्त काट पाएगी, तो कुल सात वृत्त काट पाएगी। देखिए पहला उत्तर हमको मिल गया। अब दूसरा हमें क्या करना है कैलकुलेट कि कुल एल्युमिनियम का कितना नुकसान जाएगा। ठीक है, तो हम इसको और ऊपर बढ़ा लेते हैं। अब देखिए क्षेत्रफल हमें तो इसका निकालना होगा एक वृत्त का, जैसे पाई आर स्क्वायर निकालना है तो हमें पता है कि व्यास इतना है, तो ये आपका आ, इसका रेडियस निकालने के लिए, त्रिज्या निकालने के लिए क्या करना होगा, हमें दो से भाग देना होगा। ठीक है, तो अगर हम दो से भाग देते हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका पाँच बटे आठ। ठीक है, तो पाँच बटे आठ इसकी क्या हो गई, त्रिज्या हो गई। अब इसी फॉर्मूला में हम डाल देते हैं, तो ये देखिए बाईस बटे सात गुणे पाँच बटे आठ गुणे पाँच बटे आठ, क्योंकि आर स्क्वायर है। ठीक है, तो इसको हम कर लेते हैं बाईस बटे सात गुणे पच्चीस बटे चौंसठ। ठीक है, अब देखिए कुल कितने कुल कितने सर्किल है हमारे पास, सात हैं, तो हम क्या करेंगे, सात से गुणा कर देंगे। ठीक है, तो सात से गुणा करते हैं तो ये आपका सात सात कट गया, आया ये कितना आया बाईस गुणे, अभी हम काट नहीं रहे हैं, बाईस गुणे पच्चीस बट्टे चौंसठ। ठीक है, अब ये क्लियर हुआ। अब देखिए जो क्षेत्रफल है अल्युमिनियम के स्ट्रिप का वो निकाल लें, इसको हम घटा देंगे तो इससे उत्तर हमारा आ जाएगा। जो अल्युमिनियम का फिर क्योंकि आयत है अल्युमिनियम, तो क्या होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई, उसका क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, लंबाई गुणे चौड़ाई। तो हम लंबाई ले लिए चौंतीस, ये पैंतीस बटे चार गुणे चौड़ाई पाँच बटे चार। ठीक है, अब ये आपका हो गया। अब देखिए डायरेक्ट मैं यहीं पे घटा भी देता हूँ, जो हमारे इसका क्षेत्रफल है, वृत्त का कुल क्षेत्रफल है। ठीक है, इसको हम घटाते हैं तो ये देखिए इसका जो एलसीएम आएगा वो आएगा चौंसठ। ठीक है, यहाँ आ जाएगा आपका, आ, ये गुणा करेंगे तो 175 आएगा। ठीक है, तो 175 को हम क्या करेंगे, चार से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, 700। ठीक है, माइनस, और इसको गुणा करने पे ये आएगा आपका 550, ये आएगा 550। तो ये क्या करेंगे, इसको हम 550 यहाँ वैसे ही लिख देंगे, तो घटाएंगे कितना आएगा, 150 बटे चौंसठ, ठीक है। तो इसको हम एक बार काट देते हैं दो से, तो कितना आएगा पचहत्तर बटे बत्तीस। अब इसको देखिए अब कटेगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, इसको मिश्र संख्या में बदल देंगे भाग देके, ठीक है। तो भाग देंगे तो आपका ये बदल जाएगा, उत्तर आएगा आपका दो सही ग्यारह बटे बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये सवाल कैसे देखिए है थोड़ा लंबा लेकिन काफ़ी आसान सवाल था, तो आपको बस समझ के इन सवालों को हल करना था। अगर बच्चों आपको इसी तरह के सवाल और बताने हैं थोड़े कठिन वाले तो आप बताइएगा, क्योंकि देखिए सवाल इसी तरह से बड़े लंबे चौड़े आएंगे। मैंने श्रेष्ठा का भी पेपर आपको दिखाया हुआ है, तो रहते हैं आसान लेकिन कंफ्यूज करेंगे। अगर आप इस तरह के सवाल नहीं किए रहेंगे तो आपको कंफ्यूज करेंगे। जैसे इस तरह का टेबल दे देंगे आपको, ठीक है, तो बोलेंगे कि ये बताइए वो बताइए, तो आप देखे नहीं रहेंगे तो आप किस तरह से इस सवालों को हल कर पाएंगे, ठीक है। तो अगर आप चाहिए होगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा कि ठीक है सर बता दीजिए, तो मैं बता दूंगा बच्चों, ठीक है। Thank you, thank you very much.